नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sahitya Jyoti में। आज के इस वीडियो में हम लोग जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित भारतवर्ष नामक कविता को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जयशंकर प्रसाद जी के जीवन परिचय को देखेंगे और उसके बाद हम कविता की व्याख्या को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि हम जयशंकर प्रसाद जी की बात करें तो जयशंकर प्रसाद जी हिंदी साहित्य के उज्ज्वलतम नक्षत्र रहे हैं, बहुमुखी प्रतिभा संपन्न व्यक्ति रहे हैं। इनका जन्म काशी के एक सुप्रतिष्ठित वैश्य परिवार यानी कि सुगनी साहू परिवार में सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। और इनकी यदि हम विद्यालयी शिक्षा यानी कि स्कूली शिक्षा की बात करें तो ये केवल मात्र सातवीं कक्षा तक रही है, यानी ये केवल क्लास सेवन तक ही स्कूल गए हुए हैं। ठीक, परंतु इन्होंने घर पर ही संस्कृत, अंग्रेजी, उर्दू और हिंदी का गहन अध्ययन किया है। इसके अलावा ये भारतीय ज्ञान दर्शन और साहित्य के भी महान पंडित रहे हैं। यूं तो प्रसाद जी बहुमुखी प्रतिभा के धनी रहे ही हैं, साथ ही इन्होंने कविता, नाटक, उपन्यास, कहानी एवं निबंध के क्षेत्रों में भी उल्लेखनीय योगदान दिया है। इन महान साहित्यकार का निधन सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हो गया, यानी कि इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हो गई थी। इन्होंने हिंदी साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट नाटक, उपन्यास, कहानियां एवं काव्य कृतियां यानी कि कविताओं की रचना की थी। आइए हम इनकी कुछ प्रसिद्ध रचनाओं के नाम जानते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें यदि हम बात करें नाटकों की तो नाटकों में करुणालय, राज्यश्री, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, एक घूंट और कामना, ये इनकी कुछ प्रसिद्ध नाटक रहे हैं। यदि आप इनमें पूछे कि सबसे प्रसिद्ध नाटक कौन सा है तो चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी इनके सबसे अधिक प्रसिद्ध नाटक रहे हैं। उपन्यासों में कंकाल, तितली और इरावती। इरावती इनका अपूर्ण उपन्यास है, ध्यान रखिएगा कैसा उपन्यास है, अपूर्ण, अधूरा रह गया था। ठीक है, इसके अलावा आया, प्रतिध्वनि, आंधी, इंद्रजाल, आकाशदीप ये इनकी कहानी संग्रह है। लहर, झरना, आंसू, कानन कुसुम, कामायनी ये इनकी काव्य कृतियां यानी काव्य रचनाएं हैं। इसमें कामायनी इनकी सबसे अधिक प्रसिद्ध रचना रही है। ठीक है, कामायनी जो कि इनकी काव्य संग्रह है वह सबसे अधिक प्रसिद्ध रचना रही है। तो आज जो हम कविता पढ़ने जा रहे हैं भारतवर्ष, यह कविता स्वदेशानुराग के साथ ही भारतीय संस्कृति और भारतीयता के गौरव का स्वर मुखरित करती है। यानी इसमें हमें अपने देश के प्रति प्रेम के साथ साथ गौरव की भावना दिखाई देती है। तो चलिए कविता को पढ़ना शुरू करते हैं, उसकी व्याख्या को देखते हैं।
तो सबसे पहले पंक्ति दी गई है, देखिए पहले की चार पंक्तियां हैं। हिमालय के आंगन में उसे प्रथम किरणों का दे उपहार, उषा ने हंसकर अभिनंदन किया और पहनाया हीरक हार। जगे हम लगे जगाने विश्व, लोक में फैला फिर आलोक। व्योम तम पुंज हुआ तब नष्ट, अखिल संस्तुति हो उठी अशोक। तो देखिए इसमें हिमालय के आंगन में प्रथम किरणों का दे उपहार, उषा ने हंसकर अभिनंदन, अभिनंदन शब्द का अर्थ होता है स्वागत, किया और पहनाया हीरक, हीरक यानी हीरा का हार। जगे हम लगे जगाने विश्व, लोक में फैला फिर आलोक। आलोक का अर्थ होता है प्रकाश, आलोक यानी प्रकाश। व्योम तम पुंज, व्योम यानी आकाश, ठीक है, तम यानी अंधकार। तब नष्ट हुआ अखिल, अखिल यानी संपूर्ण, अखिल शब्द का अर्थ होता है संपूर्ण, ध्यान रखिएगा, ठीक है, संपूर्ण। संस्तुति, संस्तुति का अर्थ होता है विश्व। हो उठी अशोक, अशोक का अर्थ होता है शोक मुक्त, शोक मुक्त, ठीक है। आइए अब हम इन पंक्तियों का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए कवि के अनुसार हमारा, पहले हम इन दो पंक्तियों को समझते हैं। हिमालय के आंगन में उस प्रथम किरणों का दे उपहार, उषा ने हंसकर अभिनंदन किया और पहनाया हीरक हार। तो इसमें कवि क्या कह रहे हैं, कवि के अनुसार हमारा यह जो प्यारा भारत देश है वो हिमालय के आंगन के समान है और प्रतिदिन उषा, ठीक है, प्रतिदिन उषा जो है वो भारत को सूर्य की किरणों का उपहार देती है और तब ऐसा लगता है मानो हंसकर वह भारत भूमि का अभिनंदन यानी कि भारत भूमि का स्वागत कर रही है। जब ओस की बूंदें प्रातःकालीन, जब ओस की बूंदों पर प्रातःकालीन सूर्य की किरणें यानी कि रश्मियां पड़ती हैं तो ऐसा लगता है जैसे उषा ने भारत को हीरो का हार पहना दिया हो। ठीक है, यहाँ पर प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन है। क्या बतलाया गया है कि प्रत्येक दिन जब सुबह होती है तो ऐसा लगता है कि सूर्य की किरणें भारत भूमि का अभिनंदन कर रही हैं और जब वही सूर्य की किरणें ओस की बूंदों पर पड़ती हैं तो ऐसा लगता है मानो जैसे वे भारत को हीरो का हार पहना रही हैं।
अगली दो पंक्तियों को देखते हैं। जगे हम लगे जगाने विश्व, लोक में फैला फिर आलोक, व्योम तम पुंज हुआ तब नष्ट, अखिल संस्तुति हो उठी अशोक। तो सर्वप्रथम ज्ञान का उदय कहाँ हुआ था? भारत में। ठीक है, तो कवि यही बता रहे हैं कि सर्वप्रथम ज्ञान का उदय भारत में ही हुआ था, यानी सबसे पहले हम जागृत हुए और फिर उसके बाद हमने पूरे विश्व में ज्ञान का प्रकाश फैलाया, ज्ञान का प्रकाश किया, जिससे संपूर्ण संसार में, संपूर्ण विश्व में ज्ञान का प्रकाश आलोकित हो गया और उसके फलस्वरूप अज्ञान रूपी जो अंधकार है उसका विनाश हो गया और संपूर्ण पृथ्वी जो है वो शोक मुक्त हो गई, दुखों से दूर हो गई। ठीक, आगे की चार पंक्तियां देखते हैं। विमल वाणी ने वीणा ली, कमल कोमल कर में संप्रीत। ठीक है, विमल शब्द का अर्थ होता है, विमल शब्द का अर्थ होता है पवित्र, विमल यानी पवित्र। ठीक है, वाणी ने वीणा ली, ठीक, वाणी यानी स्वर, वाणी शब्द का अर्थ होता है, मैं यहाँ लिख देती हूँ स्वर। ठीक है, वीणा ली, कमल कोमल कर, कर यानी हाथ, और संप्रीत शब्द का अर्थ होता है प्रेम के साथ, संप्रीत यानी प्रेम के साथ। ठीक है, सप्त स्वर, सप्त यानी सात, ठीक है, और सप्त सिंधु यानी सात सिंधु में उठे, छिड़ा तब मधुर साम संगीत। ठीक है, बचाकर बीज रूप से सृष्टि, सृष्टि यानी संसार, नाव पर झेल प्रलय, प्रलय यानी जलजला का शीत, अरुण, अरुण शब्द का अर्थ होता है लाल, केतन यानी झंडा, लेकर निज, निज यानी अपना हाथ, वरुण, वरुण शब्द का अर्थ होता है जल, वरुण पथ यानी जल मार्ग में हम बढ़े अभीत, अभीत यानी निडर। ठीक है, आइए हम देखते हैं पहले की दो पंक्तियों का अर्थ, पहले की दो पंक्तियों का अर्थ देखते हैं। तो विमल वाणी ने वीणा ली, कमल कोमल कर में संप्रीत, सप्त स्वर सप्त सिंधु में उठे, छिड़ा तब मधुर साम संगीत। तो इन पंक्तियों में कवि क्या बताते हैं? कवि बताते हैं कि वाणी की देवी वीणा पड़ी सरस्वती ने इस पवित्र भूमि यानी कि हमारे भारत भूमि पर प्रेम के साथ अपने कमल के समान कोमल करो यानी कि कोमल हाथों में वीणा उठाई और उसकी झनकार से ही सप्त सिंधु में सप्त स्वरों का मोहक सरगम गूंजने लगा।
और मधुर संगीत का जन्म हुआ। और इसी के कारण हमारे महान देश में ही संगीत के वेद सामवेद की भी रचना हुई। आपको पता है ना, वेद चार प्रकार के हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। इसमें से जो सामवेद है वह संगीत का वेद है, ठीक है, उसमें संगीत संबंधी ज्ञान दी हुई है, ठीक है। तो आइए आगे की और दो लाइन को देखते हैं। बचाकर बीज रूप से सृष्टि, नाव पर झेल प्रलय का शीत, अरुण केतन लेकर निज हाथ, वरुण पथ में हम बढ़े अभीत। तो यहाँ पर कवि जो है वो मनु महाराज की तरफ संकेत कर रहे हैं कि भारत भूमि में ही जन्मे मनु ने प्रलय और प्रलय के अनेक संकटों को झेलते हुए सृष्टि की रक्षा की, बीज रूप लेकर, बीजों को अपने साथ लेकर सृष्टि की रक्षा की तथा लाल ध्वज यानी कि लाल झंडा लेकर जलमग्न राह से निडर होकर नाव पर गए और सभी प्राणियों की जान बचाई। ठीक है, आगे की पंक्तियों को देखते हैं हम लोग। तो देखिए, सुना है दधीची का वह त्याग हमारा जातीयता विकास। जातीयता का अर्थ होता है राष्ट्रीयता, ठीक है, राष्ट्रीयता। पुरंदर, पुरंदर यानी इंद्र, ठीक है, पुरंदर शब्द का अर्थ होता है इंद्र, ठीक। ने पभी से लिखा, पभी से है लिखा अस्थि युग का मेरे इतिहास, सिंधु सा विस्तृत और अनाथ <clears throat> अथाह, एक निर्वासित का उत्साह दे रही अभी दिखाई भग्न मग्न रत्नाकर में वह राह। तो निर्वासित शब्द का अर्थ होता है निकाला हुआ, काला हुआ, ठीक है। और भग्न शब्द का अर्थ होता है टूटा, ठीक है, भग्न का याद रखिएगा टूटा। और मग्न का अर्थ होता है तल्लीन, ठीक, मग्न शब्द का अर्थ होता है तल्लीन। और रत्नाकर का अर्थ होता है सागर, सागर या समुद्र, ठीक। तो आइए हम पहले दो पंक्तियों की व्याख्या देखते हैं, दो पंक्तियों का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं, जिसमें कहा गया है कि सुना है दधीची का वह त्याग हमारा जातीयता विकास, पुरंदर ने पवी से है लिखा अस्थि युग का मेरे इतिहास। तो क्या बतलाया गया है? बतलाया गया है कि भारत भूमि जो है वो अनेक महान पुरुषों की जन्मस्थली और कर्मस्थली रही है, और इसी संदर्भ में वे महान जो महर्षि रहे हैं दधीची, उनके बारे में बताया गया है, जिन्होंने अपनी हड्डियों का त्याग करके संपूर्ण पृथ्वी की रक्षा की थी। तो उन्हीं के बारे में बतलाया गया है कि महर्षि दधीची का महान त्याग हमारी राष्ट्रीयता की वास्तविक पहचान है।
अर्थात इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यह है कि भारत भूमि में जन्मे लोग अपने भारत की रक्षा के लिए, अपने राष्ट्र की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व त्याग करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। और इसकी प्रेरणा हमें कहाँ दिखलाई देती है? महर्षि दधीची के त्याग में, जिन्होंने पृथ्वी की रक्षा के लिए, दुष्टों से पृथ्वी की रक्षा के लिए अपनी अस्थियों तक का, अपनी हड्डियों तक का त्याग कर दिया था। तो महर्षि दधीची ने क्या किया था, जो मैंने आपको बताया, जिन्होंने देवलोक की रक्षा के लिए अपनी हड्डियों को देवराज इंद्र को दान देकर एक अनोखा इतिहास रचा था। ठीक है, इसके बाद की दो पंक्तियां देखिए। सिंधु सा विस्तृत और अथाह, एक निर्वासित का उत्साह, दे रही अभी दिखाई भग्न मग्न रत्नाकर में बहरा। तो हमारा जो भारत भूमि है, पहले ही बताया गया कि यह अनेकों महान पुरुषों की जन्मस्थली रही है और कर्म स्थली भी रही है। और हमारा जो भारत भूमि है उसमें केवल महर्षि दधीची ही इकलौते उदाहरण नहीं है, यहाँ पर अनेकों उदाहरण मिल जाते हैं। और इसी संदर्भ में श्री राम जी की कथा बताई गई है कि श्री राम जी भी उल्लेखनीय है, जिन्हों जिन्हें उनके राज्य से निर्वासित कर दिया गया था, निकाल दिया गया था और निकाले जाने के बावजूद भी उन्होंने अपना अपने साहस को अपने साथ बनाए रखा, उसको त्यागा नहीं था और अपने साहस के बल पर ही उन्होंने समुद्र में पत्थर से सेतु, सेतु यानी पुल, पुल बना दिया था और जिसका भग्नावशेष, भग्नावशेष यानी टूटा हुआ स्वरूप हमें आज भी दिखाई देता है। ठीक है, रामेश्वरम जो स्थान है वहाँ पर श्रीलंका और भारत के बीच अगर आप सैटेलाइट से देखा जाएगा तो वैज्ञानिकों के अनुसार आज भी वहाँ पर उस पुल के भग्नावशेष देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो यही बतलाया गया है कि राम जी जो थे वो उन्हें देश से निकाल दिया गया था, उन्हें अपने राज्य से निकाल दिया गया था, परंतु फिर भी उनके भीतर अपार उत्साह और अपार साहस था जिसके बल पर उन्होंने बड़ा बड़ा कार्य कर दिया। और हमारा भारत भूमि, हमारे भारत भूमि में ऐसो अनेक ऐसे अनेकों उदाहरण देखने को मिलते हैं। आगे की पंक्तियों को देखते हैं, आइए। धर्म का ले धर्म का ले लेकर जो नाम, हुआ करती बलि कर दी बंद, हम ही ने दिया शांति संदेश, सुखी होते देकर आनंद। विजय केवल लोहे की ही नहीं, धर्म की रही धरा पर धूम, भिक्षु होकर रहते सम्राट, दया दिखलाते घर घर घूम। ठीक है, तो इसमें क्या बतलाया गया है? इसमें बतलाया गया है कि देखिए, धर्म का लेकर जो, धर्म का ले लेकर जो नाम, ठीक है। तो देखिए इसमें बताया गया है, आगे के हम इन दो पंक्तियों को देखते हैं कि भारत भूमि एक और वीरता और साहस और त्याग की भूमि रही है, तो वहीं दूसरी ओर प्रेम और अहिंसा का पाठ भी इसी में सिखलाया गया है, ठीक है। तो सम्राट अशोक के बारे में यहाँ बताया जा रहा है कि सम्राट अशोक ने धर्म के नाम पर होने वाली बलि प्रथा को समाप्त कर दिया था। ये जो पंक्ति बताई गई है ना कि धर्म का ले लेकर जो नाम हुआ करती बलि कर दी बंद, ये अशोक के बारे में कहा जा रहा है, सम्राट अशोक के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने धर्म के नाम पर होने वाली जो बलि की प्रथा थी उसको समाप्त कर दिया और उसके बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने पूरे विश्व में शांति का संदेश दिया। हमारी जो दूसरी पंक्ति है, देखिए यहाँ पर देखिए, ये जो दूसरी पंक्ति है, हमी ने दिया शांति संदेश, सुखी होते देकर आनंद। इसी में बताया गया है कि उन्होंने पूरे विश्व में शांति का संदेश दिया है और दूसरों को आनंदित यानी सुखी देखकर, खुश देखकर सुख पाने वाला सम्राट अशोक ही था, ठीक है। आगे की दो पंक्तियों को देखते हैं। विजय केवल लोहे की ही, लोहे की नहीं, धर्म की रही धरा, धरा यानी पृथ्वी, हमारी धरती माँ पर धूम, भिक्षु होकर रहते सम्राट, दया दिखलाते घर घर घूम। तो कौन से सम्राट भिक्षु हो गए थे, अगर आपको याद हो तो यहाँ पर गौतम बुद्ध के बारे में बात की जा रही है। देखिए क्या बतलाया गया है, बताया गया है कि भारत के लोगों ने केवल शास्त्रों के बल पर ही शस्त्रों के बल पर ही देशों को नहीं जीता है, यानी हथियारों के बल पर ही नहीं जीता है, बल्कि प्राचीन काल से ही लोगों के मन में धर्म की भावना भी प्रखर रही है और उन्होंने संसार में धर्म का प्रचार किया है। आपको पता ही है कि हमारा भारत भूमि जो है वो धर्म गुरु के रूप में जानी जाती है और हमने धर्म का प्रचार पूरे विश्व में किया है। और इसी संदर्भ में यहाँ पर अशोक और गौतम बुद्ध और वर्धमान महावीर की बात की जा रही है कि हमारे इस भारत भूमि पे ऐसे महान पुरुष भी उपस्थित हुए हैं, पैदा हुए हैं, जिन्होंने अपने विशाल साम्राज्य को छोड़कर विश्व का स्वरूप धारण किया और घर घर घूमकर, छोड़कर, यहाँ पर विश्व नहीं भिक्षु होगा, ठीक है, भिक्षु, ठीक, भिक्षु, भिक्षु का स्वरूप यानी भिक्षु का रूप धारण करके घर घर घूमकर लोगों के कष्टों को दूर करने का प्रयास किया। और उनका प्रयास क्या रहा? उनका प्रयास सबसे अधिक था कि वे विश्व में प्रेम, श्रद्धा, शांति, अहिंसा और धर्म का प्रचार कर सके, लोगों में प्रेम के भाव को पैदा कर सकें। ये उनका विशेष तौर पर प्रयास था, ठीक है।
तो यहाँ हम दो पंक्तियों में, पहली दो पंक्तियों में हम देखते हैं, पहले की दो पंक्तियों में जहाँ अशोक के बारे में बतलाया गया है कि अशोक ने धर्म के नाम पर जो होने वाली बलि थी उसको बंद करवा के पूरे विश्व में सुख शांति का संदेश दिया। तो वहीं इन दो पंक्तियों में हम गौतम बुद्ध और वर्धमान महावीर के बारे में जानते हैं, जिन्होंने घर घर घूमकर लोगों को प्रेम, अहिंसा और सद्भावना, सौहार्द की प्रेरणा दी, लोगों के अंदर दया की भावना को पैदा करने की बात कही है। आइए आगे की पंक्तियों को देखते हैं। ये देखिए आगे की पंक्तियां हैं। यवन को दिया दया का दान, चीन को मिली धर्म की दृष्टि, मिला था स्वर्ण भूमि को रत्न, शील की सिंघल को भी सृष्टि। किसी को हमने छीना नहीं, किसी का, माफ कीजिएगा, किसी का हमने छीना नहीं, प्रकृति का रहा पालना यही, हमारी जन्मभूमि थी यही, कहीं से हम आए थे नहीं। तो इन पंक्तियों में कवि क्या बतला रहे हैं? इन पंक्तियों में पहले की दो पंक्तियां हम देखते हैं। पहली दो पंक्तियों में कवि के अनुसार भारत भूमि तो स्वभाव से ही दानी रहा है, यानी कि भारत भूमि में जो लोग पैदा हुए हैं उनमें दान करने का स्वभाव रहा है, दानी स्वभाव के पैदा हुए हैं। और इसी और इसीलिए जहाँ एक ओर उन्होंने यूनानियों को दया का दान दिया, ठीक है, यवन को दिया दया का दान, यानी यूनानियों को जहाँ दया का दा, दान दिया, वहीं चीन को चीन को धर्म का और बर्मा को समृद्धि प्रदान की, तो वहीं सिंघल यानी कि श्रीलंका, सिंघल है ना, सील की सिंघल, तो श्रीलंका को किस चीज का दिया? धैर्य, धैर्य का, ठीक है, सिंघल यानी श्रीलंका, श्रीलंका को धैर्य का संदेश प्रदान किया है। यानी भारत भूमि का जो स्वभाव है, भारत भूमि में जन्मे लोगों का जो स्वभाव है वो दान करने वाला स्वभाव है, ठीक है। आगे की हम दो पंक्तियां देखते हैं, किसी का हमने छीना नहीं, ठीक है, ये वाली दो पंक्तियां देखते हैं। तो इन दो पंक्तियों में कवि क्या बतला रहे हैं? बता रहे हैं कि भौतिक बल के द्वारा किसी का, भौतिक बल यानी शस्त्र, लड़ाई, युद्ध, आतंक के द्वारा हमने किसी का कभी भी कुछ भी छीना नहीं है, बल्कि छीनने के स्थान पर हम क्या करते हैं, देने का ही चरित्र रहते हैं। लोगों को हम कुछ ना कुछ, दूसरे देशों को हम कुछ ना कुछ दे देते हैं। शायद यही इसके पीछे का मूल कारण, इसके पीछे का शायद यही मूल कारण है कि भारत को प्रकृति ने प्रत्येक तरह के संसाधन से समृद्ध का किया है। ये जो लाइन है ना, देखिए, किसी का हमने छीना नहीं, प्रकृति का रहा पालना यही।
तो इसमें क्या बताया गया? इसमें यही बताया गया है कि भारत भूमि ने कभी भी शस्त्र के बल पर किसी का कुछ भी छीना नहीं है। शायद यही कारण है कि भारत जो है प्राकृतिक दृष्टि से काफी संपन्न रहा है, प्रकृति का हमारे देश पर महान कृपा बनी रही है। अगर आप देखना चाहें कैसे, तो देखिए इसमें यह भी बताया गया है कि भारत की जो भूमि रही है वह सस्य श्यामल भूमि है, हिमालय से घिरी हुई शिखर है, घाटियां हैं, वादियां हैं, सदा बहने वाली नदियां हैं, झरने हैं, फल फूल हैं। यानी कि हमारी जो भारत भूमि है वो संसाधनों से संपूर्ण रही है, भरपूर रही है। इसीलिए हमने कभी किसी का कुछ भी नहीं छीना है। भारत भूमि ने कभी किसी का कुछ भी शस्त्र के बल पर छीना नहीं है, बल्कि देने की भावना ही सदैव बनी रही है। और क्या है, देखिए, भारत सदा से हमारी जन्मभूमि है, हम इसी देश की संतान रहे हैं, हम बाहर से आकर नहीं बसे हैं और इसीलिए हमें देने का ज्ञान पाया है, हम लोग देने की भावना रखते हैं। ठीक, आगे की पंक्तियों में देखते हैं। जातियों का उत्थान पतन, आंधिया झड़ी प्रचंड समीर। समीर यानी हवा, ठीक है, उत्थान यानी उन्नति, उन्नति, आंधिया झड़ी, ठीक है। चलिए, खड़े देखा झेला हंसते, प्रलय में पले हुए हम भीर। वीर, चरित्र के पूत भुजा में शक्ति, नम्रता रही सदा संपन्न, हृदय के गौरव में था गर्व, किसी को देख ना सके विपन्न। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर पहले की दो पंक्तियों को समझने का प्रयास करते हैं। आइए देखिए इसमें क्या बताया गया। इसमें बताया गया है कि भारतीय सभ्यता जो है, संस्कृति जो है वो यहाँ पर भारतीय सभ्यता और संस्कृति विकास का जन्म, ठीक है। देखिए, भारतीय सभ्यता और संस्कृति का जन्म और विकास संघर्षशील परिस्थितियों में हुआ है। भारत भूमि में विविध जातियां, जातियों का उत्थान पतन हमने देखा है। अलग अलग तरह की जाति, अलग अलग धर्म, अलग अलग संप्रदाय के लोग रहते हैं एक साथ, वो भी मिलजुल कर। और भारत भूमि पर अलग अलग तरह के हमेशा से ही विविध प्रकार के संकट आते रहे हैं और सारे संकटों को हमने क्या किया है, हंसकर झेला है। भीषण प्रलय के दौरान भी पूरे प्राणी जगत को बचाने का श्रेय भी इसी जाति को है, यानी इसी भारत भूमि को है, ठीक है। तो ये जो दो पंक्तियां हैं, देखिए इसमें क्या कहा गया है कि जातियों का उत्थान पतन, आंधिया झड़ी प्रचंड समीर, खड़े देखा झेला हंसते, प्रलय में पले हुए हम वीर। तो भारत भूमि जो है वो अनेकों जातियों के उत्थान पतन वाला भूमि है। यहाँ पर अनेकों संकट आए हैं जिसे हम सभी ने मिलकर हंसते हुए झेला है और संपूर्ण प्राणी जगत को बचाने का श्रेय भी हम ही के पास है, यानी हमारे पास है।
के बाद देखिए जो अंतिम दो पंक्ति है ये वाली कि चरित के पूत भुजा में शक्ति, नम्रता रही सदा संपन्न, हृदय के गौरव में था गर्व, किसी को देख ना सके विपन्न। तो कह रहे हैं कि समस्त विकट परिस्थितियों के बीच भी हमारे हृदय में की जो वीरता है, हमारे हृदय की जो वीरता है, साहस है, शक्ति है, पावन चरित्र है, नम्रता है, वह कभी भी कम नहीं हुई, वह कभी भी नष्ट नहीं हुई। शायद यही कारण है कि हम विश्व के समक्ष गौरव और गर्व से माथा ऊंचा रख पाए हैं और हम किसी को भी अभावग्रस्त, विपन्न यानी अभावग्रस्त, ठीक है, कमजोर नहीं देख सकते हैं। सभी के लिए हम कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। अंतिम पंक्तियां देखते हैं। हमारे संचय में था दान, अतिथि थे सदा हमारे देव, अतिथि देव भव जिसे हम कहते हैं। वचन में सत्य, हृदय में तेज, प्रतिज्ञा में रहती थी टेव। वही है रक्त, वही है देश, वही है साहस, वैसा है मान, वही है शांति, वही है शक्ति, वही हम दिव्य आर्य संतान। जिए तो सदा उसी के लिए, यही अभिमान रहे यह हर्ष, निछावर कर दे हम सर्वस्व, हमारा प्यारा भारतवर्ष। तो देखिए इन पंक्तियों में जयशंकर प्रसाद जी क्या बताते हैं कि भारत उच्चतम विशिष्टताओं यानी कि उच्चतम विशेषताओं से युक्त देश है और यदि भारतवासी भारतवासियों ने कुछ संग्रह भी किया है, कुछ इकट्ठा भी किया है, कुछ संचय, संचय यानी इकट्ठा करना, संग्रह करना, यदि कुछ संग्रह भी किया है तो उसका उद्देश्य क्या रहा है, किस उद्देश्य से इकट्ठा किया है? दान करने के उद्देश्य। हमारे संचय में था दान, यानी दान करने के उद्देश्य से इकट्ठा किया है। और हमारे लिए जो अतिथि हैं वो कैसे हैं? हमारे अतिथि हमेशा देवता के समान रहे हैं, अतिथि देवो भव। और हमने किसे महत्व दिया है? हमने सदैव वचन में सत्य यानी कि हमेशा सत्य को महत्व दिया है। हृदय में जो हमारे एक ओज है, एक शक्ति भरी हुई है। इसके अलावा हमने हमारे भीतर जो प्रतिज्ञा है, जो प्रण है, उसको दृढ़ता के साथ पूरा किया है। ठीक है, इसके अलावा क्या बता रहे हैं? इसके अलावा बता रहे हैं कि हमारे रगों में वही आर्य रक्त भरा हुआ है, देश भी वही है, साहस भी वही है, सम्मान भी वही है, और आज भी हमारे देश में वही शांति, वही शक्ति, और हम उन्हीं आर्यों के संतान हैं। यानी भारत में रहने वाले जो लोग हैं उनमें वही साहस, वही सम्मान, वही शक्ति, वही शांति है जिसके बल पर हमने अपने देश को इतना महान और विशिष्ट बनाया है। तो हमारा उद्देश्य क्या होना चाहिए? अतः हमारा उद्देश्य सदैव यह होना चाहिए कि हम अपने देश के लिए जिए, अपने अभिमान के लिए जिए, अपने सम्मान के लिए जिए, ठीक है, अपने गौरव के लिए जिए।
और हम अपना सब कुछ भारत के लिए त्याग दें। ठीक है, आवश्यकता पड़ने पर भारत भूमि के लिए सब कुछ त्यागने के लिए सदैव तैयार रहें। ठीक है, तो अंतिम पंक्ति में यही कहा गया है कि निछावर कर दे सर्वस्व, निछावर कर दे हम सर्वस्व हमारा प्यारा भारतवर्ष, यानी हम अपने देश जो हमारा भारतवर्ष है इसके लिए निछावर करने के लिए हर वक्त तत्पर रहें, तैयार रहें। ठीक है, तो आशा है कि आपको यह कविता समझ में आ गई होगी। कविता में मैंने लिखित व्याख्या इसीलिए दी है ताकि आप पंक्तियों के साथ साथ कविताओं को भली भांति समझ सकें। इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित जो प्रश्न उत्तर है उसे भी देखेंगे। तो मुझे ये आशा है कि आपको यह पाठ जरूर समझ में आया होगा और यदि आपको ये समझ में आया हो, उपयोगी लगा हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।